Patna Sahib से केंद्रीय मंत्री Ravishankar prasad खुद उम्मीदवार हैं, आप देख सकते हैं उनका पूरा परिवार काफ़ी उत्साहित है और यहाँ पर मतदान केंद्र पहुंचे हैं वोट का इस्तेमाल करने के लिए, अपने मत के अधिकार का इस्तेमाल करने के लिए। ये बताइए कितना अच्छा लग रहा है, कारण इसके पहले भी आप वोट करते होंगे लेकिन शत्रुघ्न सिन्हा के लिए इस बार पहली बार आप अपने पिता के लिए वोट कर रहे हैं।
अच्छा लगने वाली बात क्या है? ऑप्शन क्या है Patna Sahib में? दस वर्षों का ऑप्शन तो आपने देख लिया, अब आने वाले पाँच वर्षों का भी ऑप्शन देख लीजिएगा। जिस प्रकार से पिछले पाँच वर्षों में आदरणीय प्रधानमंत्री modi जी ने देश को बदलने की कहानी लिखी है, जिसके एक बहुत बड़े सदस्य Ravishankar prasad जी भी रहे हैं, तो बस ये चुनाव उनकी जीत का चुनाव है।
आपने बोला कि ऑप्शन क्या है, आप पिछले दस वर्षों का हवाला दे रहे हैं, तो ये बताइए कि इसमें फेल्योर किसकी है, शत्रुघ्न सिन्हा की या फिर बीजेपी की? कारण वो बीजेपी के नेता थे, बीजेपी के सांसद थे।
देखिए, फेलियर किसी की बात नहीं है। पार्टी को लगा कि एक नए कैंडिडेट को मौका देना चाहिए तो पार्टी ने दे दिया।
जीत किसकी होगी?
बिल्कुल भारतीय जनता पार्टी की। सोचना है क्या, ये देखिए, Patna Sahib से जीत सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की होगी। Ravishankar prasad जी हमारे सांसद बनेंगे और narendra modi जी भारत के प्रधान सेवक बनेंगे।
हमारे साथ Ravishankar prasad की पत्नी माया शंकर भी है। मैम ये बताइए, लगता है कि इस जीत के बाद अ, मंत्री जी का प्रोफाइल जो है वह भी चेंज होना चाहिए?
ये तो सरकार जब बनेगी, जो प्रधानमंत्री बनेंगे तो उस समय निर्णय होगा, अभी हम लोग क्या जाने।
पूरा परिवार कितना खुश है, कारण आज पहली बार as a candidate, Lok Sabha candidate आप लोग पहुंची हैं अपने आप अपना वोट कास्ट करने के लिए।
नहीं, बहुत सबको ही खुश है और हमारी सिस्टर इन लॉ सब लोग, वो लोग भी आए हुए हैं। नेचुरली वो लोग बाहर से आए हैं, यहाँ के मतदाता नहीं हैं, तो हम लोग सबको ही जुटे हैं, इसीलिए एक खुशी का माहौल है। सबको ही काम कर रहा था जब चुनाव का प्रचार चल रहा था। Every family member in some direction और दी अदर सब काम कर रहे थे।
माँ का कई सालों से इच्छा था कि उनका बेटा लोकसभा का छे- चुनाव लड़े।
नहीं, इच्छा तो ज़रूर थी, लेकिन ये तो पार्टी निर्णय करती है ना कि किसको टिकट देना है, ये तो पार्टी डिसाइड करती है। इस बार पार्टी ने डिसाइड किया तो ये चुनाव लड़े।
ऐसा माना जा रहा है कि सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड मतों से अगर पूरे बिहार में अगर देखा जाए तो Patna Sahib की जीत होगी, क्या लगता है आपको?
नहीं, हम लोग तो बिल्कुल यही सोच रहे हैं और हमको लगता है कि ऐसा होना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से लोगों के अंदर में एक उत्साह देखा प्रचार के दौरान और जिस तरह का हम लोग सुनते रहे सब कुछ, उससे हम लोग बिल्कुल माने हंड्रेड परसेंट हम लोग पक्का हैं कि एक रिकॉर्ड मत से ये निकलेंगे।
तो हमारे साथ है Ravishankar prasad के परिवार, इनका साफ कहना है कि Patna Sahib से Ravishankar prasad की जीत होगी और रिकॉर्ड मतों से होगी। कैमरामैन डीसी के साथ सौरभ कुमार, पटना, न्यूज़ 24।